Hello friends, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestments में। फ्रेंड्स, Adani Wilmar के शेयर में ज़बरदस्त तेज़ी के बाद से लोअर सर्किट का ट्रेंड स्टार्ट हो गया है। काफ़ी सारे लोग ऊपर के रेट पे फंसे हुए हैं और काफ़ी सारी क्वेरीज मुझे मिली हैं Adani Wilmar में अब क्या करना चाहिए। तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कि शेयर में और कितनी गिरावट बाकी है और अगर आप ऊपर के रेट पर फंसे हैं तो आपकी क्या स्ट्रेटेजी यहाँ पर होनी चाहिए, फ्यूचर आउटलुक इस स्टॉक का क्या है, क्या ये स्टॉक लॉन्ग टर्म में अभी भी नए हाइज बनाने का पोटेंशियल रखता है या नहीं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट संडे 17 तारीख को हमने एक घंटे का ऑनलाइन लाइव सेशन रखा है बेसिक्स ऑफ Stock market पे। जो भी लोग इस सेशन को अटेंड करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप अपनी डिटेल फिल कर सकते हैं। लिंक आपको जो नंबर आप प्रोवाइड करेंगे उस पर शेयर कर दिया जाएगा व्हाट्सएप पे। इस सेशन में हम Stock market के बेसिक्स के बारे में बात करेंगे और उन ज़रूरी बातों के बारे में बात करेंगे जो किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले आपको ध्यान में रखनी चाहिए। मैंने काफ़ी इन्वेस्टर्स की क्वेरीज में देखा है कि लोग कुछ भी स्टॉक किसी भी प्राइस पे खरीद लेते हैं। काफ़ी सारे ऐसे स्टॉक्स जो एनसीएलटी में कंपनीज हैं, डीलिस्ट होने जा रही हैं, उनमें भी जो है बिना किसी नॉलेज के पोजीशन बना लेते हैं और उनको भारी लॉस होता है। तो हमने ये सीरीज़ स्टार्ट करी है। अगर आप सेशन अटेंड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उसमें अपने डिटेल को फिल कर दीजिए। फ्रेंड्स, Adani Wilmar का स्टॉक छः सौ चालीस रुपये के लगभग का हाई बनाकर वहाँ से नब्बे रुपये के आसपास जो है स्टॉक करेक्ट हो चुका है। और अगर आईपीओ प्राइस से बात की जाए तो स्टॉक वहाँ से लगभग अभी भी ढाई गुना ऊपर है। स्टॉक में इतना ज़बरदस्त रनअप आया, इतनी ज़बरदस्त रैली स्टॉक ने बहुत शॉर्ट पीरियड में दिखाई और वहाँ पर काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स ट्रैप भी हुए हैं। साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास की क्लोजिंग थी फ्राइडे की और भारी भरकम वॉल्यूम के साथ लोअर सर्किट लगा हुआ था। तो अब इस स्टॉक में क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, जो ऊपर के रेट पे फंसे हैं क्या उनको एवरेज कर लेना चाहिए या फिर बेचकर निकल जाना चाहिए। फ्रेंड्स, Adani Wilmar का जो बिजनेस मॉडल है बहुत ब्रीफ में उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि कंपनी जो है फॉर्चून नाम का इसका फ्लैगशिप ब्रांड है। फॉर्चून के जो है एडिबल ऑयल आता है काफ़ी वैरायटी में, फॉर्चून के राइस आते हैं, अब तो और भी प्रोडक्ट्स फॉर्चून के आने लगे हैं। इस, वो इसका जो है मेजर कंपोनेंट है, पैकेज्ड फूड कंपनी है और इसके अलावा इंडस्ट्री एसेंशियल्स कंपनी सप्लाई करती है। एफएमसीजी में फॉर्चून एक बड़ा नाम है, Adani Wilmar एक बड़ा नाम है और बहुत अच्छी ग्रोथ रिवेन्यू के फ्रंट पे कंपनी का quarter on quarter Y on Y देखने देखोगे रिजल्ट्स में तो देखने को मिली है। पर कंपनी के बिजनेस में कोई इशू नहीं है, पर इसके वैल्यूएशंस बहुत एक्सपेंसिव है। Adani Wilmar के आईपीओ के समय में भी हमने शेयर के बारे में बात की थी, तो मैंने आपको एक बात कही थी कि कंपनी बहुत बढ़िया है, पर अगर प्रीमियम के साथ लिस्ट होता है तो वैल्यूएशंस महंगे होंगे। दूसरा, इसके मार्जिन्स को लेके मेरे को बड़ी प्रॉब्लम है। ये स्टॉक लगभग जो है साढ़े पाँच सौ रुपये की जो क्लोजिंग है, लगभग पैंसठ छियासठ गुना की ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स की अर्निंग पर ट्रेड कर रहा है। और सबसे बड़ी बात कि रेवेन्यू के फ्रंट पे ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त देखने को मिली, क्योंकि रेवेन्यू के फ्रंट पे ग्रोथ इसलिए भी सारी उन कंपनीज में आई है जो एडिबल ऑयल का काम करती हैं, क्योंकि एडिबल ऑयल में पिछले एक डेढ़ साल में बहुत तेज़ी देखने को मिली है, कमोडिटीज़ में बहुत तेज़ी है, फूड कमोडिटीज़ में बहुत तेज़ी है, जिसके बाद में जो है ऑब्वियसली रिवेन्यू के फ्रंट पे तेज़ी जो है इन कंपनीज में देखने को मिली है। पर अपने पीयर्स के मुकाबले में भी और एज, और एज ए कंपनी भी इस कंपनी के मार्जिन्स बहुत ही ज़्यादा कम है। ये एक इशू मुझको Adani Wilmar के साथ लगता है। दिसंबर क्वार्टर में भी चौदह हज़ार करोड़ के आसपास की सेल पे कंपनी ने दो सौ इकतालीस रुपये का नेट प्रॉफिट दिखाया था। ऑपरेटिंग फ्रंट पे तीन चार परसेंट के मार्जिन है कंपनी के और नेट लेवल पे डेढ़ दो परसेंट के, तो मार्जिन इसके बहुत ही कम है। तो इस वजह से अगर रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को मिल भी रही है तो बॉटम लाइन पे कोई बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं देखने को मिल रहा है। कंपनी साढ़े पाँच सौ रुपये का शेयर की क्लोजिंग है, वहाँ पर इकहत्तर हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए के आसपास की मार्केट वैल्यू बैठती है। एनुअल सेल कंपनी की लगभग T T M F Y twenty three की मैं प्रोजेक्टेड देखूँ तो पचास हज़ार करोड़ के आसपास के सेल मान के चलिए और प्रोजेक्टेड प्रॉफिट नौ सौ से हज़ार करोड़। तो फ्रेंड्स आप समझिए कि इकहत्तर हज़ार पाँच सौ करोड़ की मार्केट कैपिटल, नौ सौ हज़ार करोड़ का प्रॉफिट, एफ वाई ट्वेंटी थ्री की प्रोजेक्टेड अर्निंग पर भी स्टॉक लगभग लगभग पैंसठ से सत्तर के पी मल्टीपल पे ट्रेड कर रहा है। रुचि सोया जो हाल ही में बहुत ज़्यादा जो है लाइमलाइट में रहा है, इसका डायरेक्ट पीयर आप उसको बोल सकते हो क्योंकि वो कंपनी भी एडिबल ऑयल में है। रुचि सोया पैंतीस के पी पे ट्रेड कर रही है एफ वाई ट्वेंटी थ्री की प्रोजेक्टेड अर्निंग की। एफ एम सी जी स्पेस में अगर आप दिग्गज एच यू एल, हालांकि डायरेक्ट कोई कंपैरिजन नहीं है एच यू एल का और इसका, क्योंकि दोनों एफ एम सी जी कंपनी ज़रूर है, पर फिर भी जो है दोनों के प्रोडक्ट, अ, पोर्टफोलियो बिल्कुल अलग हैं। तो एच यू एल पचास बावन के पी मल्टीपल पे ट्रेड कर रहा है। मैरिको जो है आप इसका पीयर मान सकते हैं, मैरिको भी पचास के पी मल्टीपल पे ट्रेड कर रहा है। तो अपने सारे पीयर्स से ये स्टॉक बहुत ज़्यादा महंगा है। इसके अलावा एग्रोटेक फूड करके एक कंपनी है, वो आप वो भी काफ़ी हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रही है, सनड्रॉप की जो पेरेंट कंपनी है। तो Adani Wilmar में हर अच्छी चीज़ डिस्काउंटेड है और स्टॉक के वैल्यूएशंस बहुत हाई है। बात आती है कि फ्यूचर आउटलुक क्या है और अगली स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। फ्रेंड्स मेरा मानना है जो ऊपर छः सौ साढ़े छः सौ रुपये के रेट पे फंस गए हैं, अगर वो भी दो तीन चार साल होल्ड करते हैं तो स्टॉक में ऐसी कोई बुराई नहीं है कि ये आने वाला टाइम में नए हाइज नहीं बनाएगा और अब जो होना तो हो चुका है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी बहुत बढ़िया है, प्रमोटर बहुत स्ट्रांग है, बहुत बड़ी ब्रांड वैल्यू है, तो ग्रोथ तो यहाँ पर देखने को मिलती रहेगी कंजम्पशन थीम में।
स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? मेरा मानना यह है जो ऊपर के रेट, जो नीचे के रेट से आईपीओ के लेवल से बैठे हुए हैं, नीचे के लेवल पे बैठे हुए हैं और लॉन्ग टर्म तक होल्ड कर सकते हैं, उन्हें तो घबराने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, आराम से शांति से बैठ जाए। जो ऊपर के लेवल पे फंसे हुए हैं, मेरा मानना है कि एवरेजिंग करने के लिए अभी बहुत जल्दी है। स्टॉक्स में और करेक्शन यहाँ से आ सकती है। जो लोअर सर्किट का ट्रेंड है वो दो तीन चार सेशन और ट्रेंड और जो है एक्सटेंड हो सकता है। पाँच सौ रुपये से नीचे स्टॉक जाना चाहिए मेरे हिसाब से। हो सकता है वहाँ से भी फर्दर कुछ करेक्शन देखने को मिले, पचास सौ रुपये की करेक्शन और देखने को मिले। तो सब्सटेंशियल करेक्शन एक बार आए, वहाँ फेज वाइज जो है एसआईपी मोड में एक एक दो दो शेयर, यानी कि एक एक दो दो शेयर का मतलब ये है कि दस दस परसेंट अगर आपको सौ शेयर लेने हैं, दस शेयर एक बारी में लेके आप अपनी एवरेजिंग करिए, एसआईपी मोड में एक्यूमुलेट करिए, दो ढाई तीन साल का व्यू रखिए, नए हाइज भी स्टॉक में देखने को मिलेंगे। बहुत ग्रोइंग सेक्टर है, डिमांडिंग सेक्टर है, स्ट्रॉन्ग ब्रांड है, पैकेजिंग फूड की डिमांड बहुत बढ़ रही है, ज़बरदस्त प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है कंपनी के पास में, बस थोड़े से वैल्यूएशंस एक्सपेंसिव हैं, तो एवरेजिंग करने के लिए अभी जल्दी ना करें। शॉर्ट टर्म में यहाँ पैसा इन लेवल से बनना बहुत मुश्किल है। अगर आपको ये सोच रहा है कि फिर रिवर्सल आएगा, अपर सर्किट का ट्रेंड देखने को मिलेगा, उसके चांसेस मुझे बहुत कम लगते हैं। हालांकि Stock market है, संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा जा सकता किसी भी चीज़ की, मैं सिर्फ एक फंडामेंटल राय आपको दे सकता हूँ। तो वहाँ पर मुझे वैल्यूएशन फंडामेंटली काफ़ी एक्सपेंसिव लगते हैं। मुझे लगता है सब्सटेंशियल करेक्शन इन लेवल से आनी चाहिए। 450 के आसपास का एक लेवल होगा जिसके नीचे एवरेजिंग के बारे में सोचना चाहिए जो ऊपर के लेवल पर फंसे हुए हैं। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.